श्री शिवाय नमस्तुभ्यं, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। दर्शकों, 4 अक्टूबर को महानवमी है, यानी कि नवरात्रि का समापन है। ऐसे में आप माता रानी को प्रसन्न करने के लिए और उनकी विशेष कृपा पाने के लिए अपनी मनवांछित इच्छा को पूर्ण करने के लिए एक छोटा सा उपाय करना बिल्कुल न भूलें। इस दिन मंगलवार का दिन है जो कि हनुमान जी को समर्पित होता है। नवरात्रि के दौरान यदि आपने हनुमान जी की पूजा अर्चना नहीं की है तो इस दिन आप हनुमान जी की पूजा अर्चना अवश्य करें। इससे आपको नवरात्रि के जो भी व्रत पूजा पाठ आपने किए हैं उसका शुभ फल आपको प्राप्त होगा। नवरात्रि में यदि हनुमान जी की पूजा अर्चना नहीं की जाती है उनको माता रानी की कृपा प्राप्त नहीं होती है। इसलिए नवरात्रि में माता रानी के साथ साथ हनुमान जी की पूजा अर्चना अवश्य करनी चाहिए। आपको अपनी विशेष मनोकामना की पूर्ति के लिए जो इच्छा आपकी वर्षों से पूरी नहीं हुई है उसके लिए आपको एक छोटा सा उपाय करना है। आपको पीपल के 11 पत्ते कोमल कोमल लेने हैं और उन पर घी में सिंदूर लगाकर, यानी कि थोड़ा सा सिंदूर लेना है और उसमें 2 या 3 बूंद घी मिला लें और उस सिंदूर से अपने सीधे हाथ की बीच की उंगली से राम राम लिख दें। राम राम लिखने के बाद आपको उन पत्तों की एक माला बनानी है और उस माला को आप चाहें तो सुबह के समय या फिर शाम को सूर्य अस्त होने से पहले हनुमान जी को उनके गले में पहना के आ जाएं। ऐसा करने से आपकी जो भी कामना होगी वह पूर्ण हो जाएगी। जब आप जो माला बनाकर हनुमान जी को पहना रहे हैं उस समय आप हनुमान जी से अपने मन की जो कामना है, जो इच्छा है, जिसे आप पूरा कराना चाहते हैं, उसे मन ही मन बोलें और हनुमान जी का थोड़ी देर ध्यान करें। यदि आपको हनुमान चालीसा आती है तो आप वहां बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं। यदि नहीं आती है तो, तो कम से कम 11, 21 या 51 बार राम राम का जप करें। ऐसा करने से आपकी वह मनोकामना निश्चित ही पूरी होगी। उम्मीद करती हूँ ये उपाय आपको बहुत ही अच्छे से समझ आ गया होगा। उपाय अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।